हलो दोस्तों कैसे आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके कोई टेक्नीकल दोस्तों में आपका फिस स्वागतेक करता हूँ तो बिना टाइम वेस्ट के वेडियो वो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन परपस के लिए है तो इसका जो गलत उप्योग है वो बिल्कुल नहीं करें तो उमीद करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो का आप पासवर्ड पता कर सकते हो जो आपके लेप्टॉप के अंदर या डेक्स्टॉप के अंदर वो पहले से ही कनेक्टेड है यानि जुड़े हुए हैं तो कैसे तो आज के इस वीडियो में जाने वाले हैं तो बिना टाइम रेस्ट के वेडियो वो शुरू करते हैं चल antics आपको यहाँ पे आना है नहीं क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपको एक शेरिंग का औपशन दिखाई रहोगा नेयट्रूेर्ट सेरिंग तो वहाँ पे को okay करना है, जैसे आप okay करोगे, आपके सामने नया window pop up on और इसके अंदर आपको यहाँ पे option दिखाए दे रहे है, Wi-Fi wireless वाला यहाँ पर आपको click करना है, जैसे आप क्लिक क्या ओगे, तब आपके सामने एक नया window pop up और ou not होगा और इसके अंदर हमें करना है वो है यहां पर प्रोपर्टी इस पर हम लोग क्या करेंगे क्लिक करेंगे क्लिक करते ही हमारे साथ एक में विंडो पॉप पॉण और हम लोग आएंगे शक्यूरटी के अंदर जैसे हम लोग सेक्यूरटी ओपन करेंगे तब इस टाइप का हमरे साथ आए आएगा जो पासवर्ड है वो यही है हम यहां पर शो पासवर्ड कर देंगे तो पासवर्ड है वो सो हो जाएगा कैसे ही पासवर्ड है वो सो हो गया इस तरीके से आप किसी भी वाइफाई के पासवर्ड हो देख सकते हो लेकिन वह आपके पीसी के अंदर या लेप्टॉप के अंदर पहले से ही कनेक्टेड होना चाहिए तो दोस्तों आई होप कि यह जानकारिया आपको अच्छी लगी होगी यदि अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करें और दोस्तों बने रहे है टेकनिकल दोस्त इंडिया के साथ धन्यवाद जहिए तो दोस्तों इस परकार से आप आपके लेप्टॉप में या डेक्स्टॉप में कनेक्टेड किसी भी वाइफाई का है वो पास्वड पता कर सकते हो उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो आपके लिए हेल्फुल है आपको नोलेज मिल रहा है तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है और आप दोस्तों यहीं आप मेरे चैनल पर पहली बार रहे हो तो चैनल को सिस्क्राइब हो जरूर करें तो आज के लिए इतना ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाइबाई धन्यवाद जहें बाइबाई